class Reptilia के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर एक है, निम्न में से किसकी कशेरुकाओं में जाइगोस्फीन तथा जाइगेंट्रा नामक अतिरिक्त प्रवर्ध होते हैं? टीलियोस्टस में, पूंछधारी उभयचर में, सर्प में या फिर स्तनधारी में? तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? सी ऑप्शन होगा स्नेक्स, सर्प में। देखिए जो जाइगोस्फीन तथा जाइगेंट्रा हैं ये अतिरिक्त प्रवर्ध यानी कि पाइथोनोमार्फा सर्प तथा इगुआनिडी की कशेरुकाओं में होते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित लक्षणों में से एक प्रोटोथीरिया की सरीसृपीय बंधुता दर्शाता है। द्विकंदीय करोटी, मध्यकर्ण गुहा में तीन कर्णास्थियां, अवस्कर की उपस्थिति या फिर चार कक्षीय हृदय। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? अवस्कर की उपस्थिति, यानी कि सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। जो प्रोटोथीरिया एवं सरीसृप हैं उन दोनों में अवस्कर की उप-, अवस्कर उपस्थित होता है और इनकी कशेरुकाओं में ईपीफाइसिस अनुपस्थित होता है। इनमें टी आकार का इंटरक्लेविकल उपस्थित होता है। ये लक्षण प्रोटोथीरिया तथा सरीसृप में बंधुता दर्शाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोमैस्टिक्स का शरीर बटा होता है सिर, धड़ और पूंछ में, सिर, गर्दन और पूंछ में, सिर, गर्दन और धड़ में, सिर, गर्दन, धड़ और पूंछ में। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है D option, head, neck, trunk and tail. D option इसका सही होगा। देखिए जो यूरोमैस्टिक्स है ना वो सरीसृप वर्ग का एक प्राणी है और इसका शरीर चार विशिष्ट भागों यथा सिर, गर्दन, धड़ और पूंछ में बटा होता है और इसकी पूंछ जो है क्या होती है? कांटेदार होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह ग्रंथि जो नर छिपकली की जांघ के निचले पृष्ठ में पाई जाती है क्या कहलाती है? सूडोरिफिक ग्रंथि, फिमोरल ग्रंथि, ग्रीन ग्रंथि या फिर स्टक ग्रंथि। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है फिमोरल ग्रंथि, फिमोरल ग्लैंड, यानी कि बी ऑप्शन इसका सही है, फिमोरल ग्रंथि। फिमोरल ग्रंथि नर छिपकली की जांघ के निचले पृष्ठ में पाई जाती है। इससे उत्पन्न स्राव समागम के दौरान मादा छिपकली को कसकर पकड़ने में सहायता करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोबरा दंश में रोगी की मृत्यु का क्या कारण है? लाल रुधिराणुओं का विनाश है, पेशियों का स्थायी संकुचन है, तंत्रिकाओं की निष्क्रियता है या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है? सी ऑप्शन इसका सही है, इनएक्टिवेशन ऑफ नर्व्स, यानी कि तंत्रिकाओं की निष्क्रियता।
कोबरा का जो विष है वो न्यूरोटॉक्सिक होता है। इसके प्रभाव से रोगी के तंत्रिका ऊतक क्या होते हैं, नष्ट हो जाते हैं तथा पेशियां मुख्यतः श्वास संबंधी निष्क्रिय हो जाती हैं, जिससे रोगी की मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषैले सर्पों में विष दंत जुड़े होते हैं मैंडिबल से, मैक्सिला से, प्रीमैक्सिला से या क्वाड्रेट से? तो इसका सही उत्तर क्या है? विषैले सर्प, विषैले सर्पों में जो विष दंत होते हैं तो वो किससे जुड़े होते हैं? तो ये जुड़े होते हैं मैक्सिला से, यानी कि बी ऑप्शन इसका सही होगा, मैक्सिला। विषैले सांपों में ऊपरी जबड़े की मैक्सिली हड्डियों के एक से तीन जोड़ी, प्रायः एक जोड़ी बड़े व पीछे की ओर मुड़े विषदंत तालु से मुख ग्रासन गुहिका में उभरे रहते हैं। ये मैक्सिलरी दंत ऊपरी जबड़े में ही स्थित विष ग्रंथियों यानी कि पॉइजन ग्लैंड से संबद्ध होते हैं। विषैले सर्पों की विष ग्रंथियां रूपांतरित अधरोष्ठ अर्थात लैबियल ग्रंथियां होती हैं तथा विषदंत रूपांतरित मैक्सिलरी दांत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब सिर पर बड़ी सलकें हो तथा नेत्र एवं नासा छिद्रों के बीच एक गड्ढा सा होता है, वे सर्प कह रहे हैं क्या होता है? करैत होता है, कोबरा होता है, वाइपर होता है या नागराज होता है? तो जिसके जो है सिर पर नासा छिद्रों के बीच एक गड्ढा सा होता है तो वो क्या कहलाते हैं? वाइपर होते, वाइपर कहलाते हैं। ठीक है, तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, वाइपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सर्प जहरीला नहीं है? कोबरा, पाइथन, करैत या फिर वाइपर? तो कौन सा, कौन सा यहाँ पर जहरीला सर्प नहीं है? ये होता है पाइथन यानी कि अजगर। बी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्प किसके प्रति संवेदनशील होते हैं? चिड़ियों की ध्वनि से, भूमि द्वारा उत्पन्न कंपन, गर्जन से या फिर हवा के द्वारा उत्पन्न कंपन? तो जो सर्प होते हैं वो भूमि द्वारा उत्पन्न कंपन के प्रति संवेदनशील होते हैं। तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही है। सर्प हवा के द्वारा उत्पन्न कंपन या आवाज सुनने में असमर्थ होता है क्योंकि इसके कर्ण में बाह्य छिद्र, टिम्पैनिक कला, यूस्टैचियन कैनाल तथा मध्य कर्ण गुहा अनुपस्थित होता है। सर्प में अंतःकर्ण एवं कालुमेला ऑरिस उपस्थित होता है। यह भूमि द्वारा उत्पन्न कंपन के प्रति संवेदनशील होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैकॉब्सन का अंग संबंधित होता है घ्राण से, स्पर्श से, बिलकारी से या दृष्टि से? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? स्मेल। ठीक है, हिंदी में इसको बोलते हैं घ्राण से, सूंघना जिसे बोलते हैं, स्मेल। तो यहाँ पर ए ऑप्शन सही होगा। जैकॉब्सन का जो अंग है वो सरीसृप वर्ग यानी कि जो Reptilia के जंतुओं और मुख्य रूप से सांपों में पाया जाता है और यह स्मेल से संबंधित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घड़ियाल में निम्न प्रकार का दंत विन्यास होता है, यानी कि जो दंत विन्यास है वो पूछ रहा है कि किस प्रकार का होता है, एक्रोडॉन्ट, ब्यूनोडॉन्ट, प्लूरोडॉन्ट या फिर थीकोडॉन्ट। तो जो घड़ियाल होते हैं उनमें जो है किस प्रकार का दंत विन्यास होता है? तो इनमें जो है दंत विन्यास थीकोडॉन्ट प्रकार का होता है, यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, थीकोडॉन्ट। घड़ियाल में थीकोडॉन्ट प्रकार का हो गया दंत विन्यास। इसके बाद है next question, foramen of Panizzi किसके हृदय में पाया जाता है? मेढक, कबूतर, मगरमच्छ या फिर खरगोश? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है मगरमच्छ, क्रोकोडाइल। ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही होगा। जो मगरमच्छ या घड़ियाल सरीसृप वर्ग के प्राणी है और ये क्रोकोडिलिया गण के सदस्य हैं, यानी कि आर्डर के सदस्य हैं, क्रोकोडिलिया आर्डर के सदस्य हैं। ये अंडज अर्थात ओविपेरस होते हैं। इनमें थीकोडांट प्रकार का दंत विन्यास होता है, अभी हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा था। और इनके दांत एक प्रकार के सॉकेट में स्थित होते हैं। ये अपना ऊपरी जबड़ा हिलाने अर्थात ऊपर नीचे करने में समर्थ होते हैं। मगरमच्छ के हृदय में फोरामेन ऑफ पैनाइजी नामक एक छिद्र पाया जाता है जो बाएं महाधमनी को दाएं महाधमनी से जोड़ता है। इनका हृदय पूर्णतः चार भागों में विभक्त होता है। तो इससे जो है कई सारे क्वेश्चन स्पष्ट हो गए कि इनमें थीकोडंट प्रकार का दंत विन्यास होता है, फोरामेन ऑफ पैनाइजी पाया जाता है और इनका हृदय पूर्णतः चार भागों में विभक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमनियोटा में शामिल नहीं है एम्फीबिया, सरीसृप, पक्षी या फिर स्तनधारी? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? एम्फीबिया, ए ऑप्शन इसका सही होगा। अब देखिए एमनियोटा है क्या? एमनियोटा एक समूह है और इसमें जो है कौन-कौन से शामिल हैं? रेप्टाइल शामिल है, बर्ड शामिल हैं, वह मैमल्स आते हैं। ठीक है, और इनमें भ्रूणीय अवस्था में बाह्य भ्रूणीय कलाएं एमनियन, कोरियन, एलेंटाइस पाई जाती हैं। तो यहाँ पर Reptiles हो गया, बर्ड्स हो गया और मैमल्स हो गया। तो यहाँ पर कौन नहीं आएगा? तो यहाँ पर एम्फीबिया शामिल नहीं होगा, तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट होगा। बाकी एमनियोटा में सरीसृप भी है, स्तनधारी भी है और पक्षी भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरीसृप के निम्न में से किस उपवर्ग के कपाल की छत अविच्छिन्न होती है? एनॉप्सिडा, डायप्सिडा, सिनेप्सिडा या पैराप्सिडा? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है एनॉप्सिडा। ए ऑप्शन इसका सही होगा। सरीसृप के एनॉप्सिडा उपवर्ग के अंतर्गत आने वाले जंतुओं के कपाल की छत अविच्छिन्न यानी कि सॉलिड होती है और इनमें टेम्पोरल छिद्र अनुपस्थित होते हैं। तो इस प्रकार से ये Reptilia के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन को प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए।